जय हिंद दोस्तों, मैं मुकेश श्रीवास्तव और एडुफर में आपका स्वागत है। तो चलिए मैं जीके का एक नया चैप्टर लेकर आया हूँ, ज्योग्राफी से है वो। और जस्ट इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था जो ट्रिक में था, वो था फसल सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य। ये भारत के राज्य हैं। ट्रिक में बहुत कुछ छूट भी जाता है, इसलिए मैंने सोचा कि पूरा का पूरा एक डिटेल डाटा ही इस वीडियो में दे दूँ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, मैंने एक भारत का मैप बनाया हुआ है यहाँ पे इस बोर्ड पर, और इस पर मैंने पूरे फसल को दर्शा दिया है। तो थोड़ा ध्यान से देखते हैं। तो पहले चलते हैं उत्तर की ओर से। ये आपका कौन सा राज्य हो गया सबसे उत्तर में, तो वो है जम्मू कश्मीर। और जम्मू कश्मीर में किस चीज़ का उत्पादन सबसे अधिक होता है, तो वो होता है आपका केसर का। जम्मू कश्मीर से जस्ट नीचे देख रहे हैं एच पी लिखा हुआ है, यह है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक किस चीज़ का उत्पादन होता है, तो वो होता है आपका सेब का। ठीक है, अब यहाँ आते हैं, ये है पंजाब। पंजाब के नीचे है देख रहे हैं ये राजस्थान। राजस्थान में ऐसे मोटे मोटा जो अनाज होता है वहाँ उसका फसल ज़्यादा होता है। इसमें आपका जैसे सरसों हो गया एक आपका फसल का, और एक बाजरा। यानी मैंने वही टारगेट किया है और कुछ नहीं दर्शाया है, जो पहले नंबर पे है बस उतना ही किया है। तो सरसों और बाजरा के उत्पादन में सबसे पहले नंबर पे है पूरे भारत में, तो वो कौन है, तो वो है राजस्थान। अब आते हैं यहाँ पे देख रहे हैं गुजरात। गुजरात में किस चीज़ का उत्पादन सबसे अधिक होता है, तो वो होता है आपका मूंगफली और कपास का। गुजरात के जस्ट नीचे देख रहे हैं तो ये है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में प्याज का उत्पादन सबसे अधिक होता है, ज्वार का उत्पादन अधिक होता है, संतरा का भी होता है, केला का भी होता है, तो इसको मैंने नहीं दर्शाया हुआ है, लेकिन प्याज और ज्वार ज्वार का उत्पादन सबसे अधिक महाराष्ट्र में होता है। अब यहाँ जो महाराष्ट्र के जो नीचे देख रहे हैं, यहाँ तो गोवा है। गोवा किसी चीज़ में अभी फेमस नहीं है, फसल में नंबर वन नहीं है। ये देख रहे हैं कर्नाटक। कर्नाटक में जो उत्पादन होता है सबसे अधिक वो होता है रेशम का, फिर कहवा का, और फिर आपका सूर्यमुखी का। यानी रेशम, कहवा और सूर्यमुखी का उत्पादन कर्नाटक में सबसे अधिक होता है। तो चलिए दोस्तों, मैं और फिर अभी नीचे आते हैं, कर्नाटक के जस्ट नीचे, तो ये है आपका केरल। केरल में जैसे काली मिर्च, इलायची, अदरक, इसलिए कहा जाता है मसालों का उत्पादन सबसे अधिक होता है, इसीलिए केरल को मसालों का बगीचा कहा जाता है। यहाँ एक पहाड़ी पाई जाती है जिसे इलायची पहाड़ी कहते हैं। और लेकिन मसाला के साथ साथ आप देखा जाए यहाँ पे तो काजू का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है, रबड़ का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है, और नारियल का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है। इवन कहा जाता है कि मछली का उत्पादन भी सबसे अधिक केरल में ही होता है।
उसके बाद आते हैं यहाँ तमिलनाडु। तमिलनाडु किस फसल में किसी चीज़ में फेमस नहीं है या किताबों में नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ मैंने कुछ नहीं लिखा हुआ है। अब आता है यहाँ पे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में आपका हो गया सबसे अधिक, जैसे मसालों का सबसे ज़्यादा अधिक उत्पादन होता है केरल में, लेकिन एक हल्दी जो है उसका उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है, तो वो होता है आंध्र प्रदेश में। उसके बाद मक्का का उत्पादन होता है, फिर उसके बाद तंबाकू का उत्पादन होता है। यहाँ आंध्र प्रदेश में ही तंबाकू का ये भी है, क्या बोलते हैं, अनुसंधान केंद्र जो राजमुंद्री में है। और अंडा का भी उत्पादन सबसे अधिक आंध्र प्रदेश में ही होता है। फिर यहाँ इधर आते हैं, ये है आपका असम। असम में सबसे अधिक जो उत्पादन होता है वो है चाय का। उसके बाद जस्ट यहाँ देख रहे हैं, ये है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में चावल का उत्पादन सबसे अधिक होता है और जूट का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है। एक्चुअली दोस्तों थोड़ा देखिएगा एग्जाम में जूट को पटसन बोला जाता है, यानी जूट और पटसन सेम है, तो इनका उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है, तो ये होता है आपका पश्चिम बंगाल में। अब आते हैं, ये है आपका यूपी। यूपी में सबसे अधिक आम का उत्पादन होता है, आलू का उत्पादन होता है, गेहूं का उत्पादन होता है, जौ का उत्पादन होता है और फिर उसके बाद गन्ने का उत्पादन होता है। यानी ये सब उत्पादन में यूपी नंबर वन पे है। यहाँ पे देख रहे हैं ये है एमपी, और एमपी में सोयाबीन और चना का उत्पादन सबसे अधिक होता है। कहा जाता है कि किताबों के द्वारा आंकड़े के अनुसार में है कि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र दोनों मिलकर पूरे भारत का नब्बे परसेंट सोयाबीन उत्पादन करते हैं। तो ये है आपका पूरा का पूरा फसल जो मैप पे है। और प्लीज़ ऐसा कीजिए, कभी भी कीजिएगा कि जो पहला नंबर हो उसी को याद करें, क्या कि सेकंड थर्ड फोर्थ याद करने में मतलब दिमाग का दही जम जाता है और कुछ नहीं होता है। इसलिए अगर एक याद रहेगा तो मतलब ज़्यादा दिन तक याद रहता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मुकेश श्रीवास्तव हमेशा आपके लिए हाजिर रहूँगा। जय हिंद।